दिल्ली के फाइव स्टार होटलों में paneer का पराठा इस तरीके से बनाया जाता है। हमने भी पहली बार ही देखा था कि किस तरह इन लोगों ने पैन को चढ़ा दिया था। जब हमने शेफ़ साहब से पूछा कि भाई ये किस तरीके से paneer का पराठा बनाया जा रहा है, तो उन्होंने कहा कि देखिए आप जब मेरे तरीके से paneer का पराठा बनाएंगे तो आपको एक अलग ही मज़ा मिलेगा। एक चम्मच घी डाल करके पैन में इन्होंने पूरे paneer को ऊपर नीचे से अच्छे से फ्राई कर लिया था, जिससे जब paneer लाल लाल हो जाता है तो इससे उन्होंने बताया कि paneer का पराठा खाने में बहुत ही स्मोकी और तंदूरी वाला फ्लेवर आता है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। शेफ़ सर ने बताया कि इस तरीके से जब आप paneer का पराठा बना करके खाओगे तो आपको एक अलग ही फ्लेवर मिलेगा। The hectare Lucknow site पर आप जाइए, इसको रिसर्च करिए, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प भी मिलेगा। देखिए इन्होंने क्या किया कि paneer को मैश करके paneer को आधे बीस मिनट के लिए रख दिया था फ्रीजर में, जिससे जो paneer का सारा पानी है वो अच्छे से सारा सूख जाए। इसके बाद इन्होंने चटनी बनाया और धनिया, प्याज और हरे मिर्च को ले लिया। अब इस धनिया, प्याज और हरे मिर्च से ये एक तो इन्होंने जो मैश करके रखा था paneer, देखिए इन्होंने 20 मिनट बाद बाहर निकाल लिया। paneer एकदम टाइट टाइट था, इसका पानी सारा सूख गया था। इन्होंने तीन प्याज, पांच हरे मिर्च और धनिया को काट दिया था और काट करके रफली काट करके इन्होंने डाल दिया है paneer में। और paneer में इन्होंने डाल दिया है कसूरी मेथी आधा चम्मच, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है। इसमें इन्होंने ऐड किया है चाट मसाला। इन्होंने कहा कि चाट मसाला सब लोग नहीं ऐड करते हैं, जब आप ऐड करेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि फ्लेवर आपको कैसा मिलता है। फिर उसके बाद इन्होंने अपने हाथों का यूज़ करते हुए बहुत ही अच्छे से मैश कर दिया था। तो मैं भी ठीक उसी तरीके से रेसिपी बना करके तैयार कर ले रही हूँ। एक तो मैंने बनाया paneer का स्टफ़ जिसमें प्याज हमने नहीं डाला था क्योंकि हमारे बच्चे प्याज नहीं खाते हैं, और दूसरे में बड़ों के लिए हमने प्याज डाला। सॉफ्ट आटा गूँथना था इसमें, हमने बहुत सॉफ्ट आटा गूँथ करके तैयार कर लिया था। और इसके बाद जो धनिया और मिर्चा था paneer के स्टफ़ में डालने के बाद फिर उसका हमने चटनी भी बना लिया था। ठीक इसी तरीके से सर शेफ़ ने हमें बताया था। अब इसके बाद एक बड़ी लोई ले लेना है और लोई को अच्छे से हमें आटे में पहले मिक्स कर लेना है। शेफ़ साहब ने बताया कि paneer का पराठा या कोई भी अगर आप स्टफ़ पराठा बनाते हो तो उसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी होता है। यहाँ पर मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर से ज़रूर करिए। देखिए जब भी आपको पराठा बनाना, स्टफ़ पराठा आपको कोई भी बनाना हो तो आप कम से कम एक घंटा पहले ही अपना आटा गूँथ करके रख लें। उससे paneer का पराठा या कोई भी पराठा फटता नहीं है। जो भी आप स्टफिंग तैयार करते हैं उसको कम से कम आधे घंटे के लिए आप फ्रिज में ज़रूर से ज़रूर रखें। इसको बनाने के बाद क्या होता है, इस तरीके से जब भी आप पराठा बनाएंगे तो आप मसाले को बहुत ही अच्छे से भर पाएंगे और दूसरी बात आपका पराठा फटता भी नहीं है। देखिए अब पराठे को हम अलट पलट करके मीडियम फ्लेम पर दोनों तरफ से अच्छे से रिफाइंड या घी लगाते हुए बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी होने तक अच्छे से पका लेते हैं। इसी तरीके से आप भी पराठे को पकाइएगा और खाइएगा और घर वालों को खिलाइएगा। देखिए रक्षाबंधन का त्यौहार भी अब आ रहा है, तो वही घिसा पीटा एक ही तरीके का पराठा खाने में मज़ा नहीं आता है। इस तरीके का आप जब भी पराठा बनाएंगे तो आपको एक बहुत ही स्मोकी फ्लेवर भी आता है पराठे में, जो कि आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आपको लगेगा कहीं तंदूर में बना हुआ है ये पराठा क्या, कि इसमें इतना अच्छा स्वाद आ रहा है। तो देखिए दबा दबा करके इसे अच्छे से चारों तरफ से हमें पका लेना है। पकाने के बाद देखिए हमारा पराठा कितना अच्छा पराठा हमारा सिका हुआ है। दोनों तरफ से आप देखेंगे पराठा हमारा अच्छा सिका हुआ। धनिया की चटनी और टोमेटो के साथ हमने इस पराठे को खाया और ये पराठा वाकई बहुत ही अच्छा बन करके तैयार हो गया था। और देखिए, और मैं लोई भी, आटे का लोई भी बहुत कम लेती हूँ। देखिए अंदर से हमारा जो मसाला है वो बाहर की तरफ झाँक रहा है, लेकिन हमारा पराठा कहीं से फटा हुआ नहीं है। तो कुछ टिप्स और ट्रिक्स हैं जिनका ध्यान रखना आपको बहुत ही ज़रूरी होता है कोई भी स्टफ़ पराठा बनाने के लिए। देखिए कितने अच्छे से हमारा पराठे में जो भी मसाला है वो पूरा भरा पड़ा है, एक बराबर इक्वली। तो इस तरीके से जब भी आप पराठा बनाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में और आपको अलग ही आनंद का अनुभव भी होगा। अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर।